यह हैं दोस्तों मैं आर्मी रिटाइड सी उरतन सिंग लखी डिफेंस अकेडमी राजस्तान लार्मु से तो आज आप देख रहे हो आज हम मेडिकल का वीडियो बना रहे हैं इसमें आप लोगों को बेनिफीट होगा मेरे जो डिफेंस माते उनको तो मैं एक एक चीज आपको बच्चें को बता देता हूं लेकिन कई मेरे ऐसे भाई बैने जो डिफेंस अकेडमी नहीं कर सकते हैं तो कम से कम आपको अपको पता होना चीए कि यह मेरे पॉइंट से फीट है उनको किस परकार ठीक करा जाएगा तो आज मैं आपको मोटा-मोटा-मोटा जो बच् प्रोब्लम में वह बता हूँ है यदि आप चाहते हो कि नई सर हमारा एक सिनेटी वाइज आप पार्ट के यहां प्रोब्लम है उनको किस परकार ठीक किया जा सकता है तो यह आप लोगों के लिए आज का वीडियो रहने वाला है वीडियो पांसे साथ मिलने वाला है तो सबसे पहले मैं आपको जैसे बता देता हूं हमारा रहीम है अपना MP से यह जब आया था बंदा तो हाथ क्या यह इसमें गेप कम रहता है हाथ तो आपका मेडिकल पॉइंट मिलेगा यह एंगल केरी हैंल जिसको आपका देखा जायेगा इसके अंदर इसकेल भी होती दोरह हम चीक कर सकते लेकिन ृस प्रकारक नीमा कंदDO को अदर गए तो इस प्रकार नहीं रहे ना तो इस परकार का फिर भी कोई है आपके हाँ चिपकते तो यह आप पुसबस मार सकते हो लेकिन देख रहे यहां मैं बच्चों को बताता हूं जो भी पुसबस भगएरा बताता हूं लेकिन वह देख रहे कि करता है कि आपकी medical point किस परकार की है medical issue आपका क्या है इस परकार का है तो आपको point दिया जाएगा यह दोनों के रिये अंगल आपके चिपक रहे हैं इसके अंदर 15-18 डिगरी का आपका एंगल बनना चीए तो यह आप ध्यान अगना और खासकर एक लचक का होता है वह मा देखो यह देखरों यह हलका सा लचक है यह लचक का point भी आपको दिया जाता है इसमें कुछ नहीं आप military push-ups होती है military push-ups लगाओ लगाओ कितनी लगाने का तरीका एकदम फास्ट नहीं उसको जैसे मेरे वीडियो देखे होंगे बहुत धीरे-धीरे 100-100-200 एक दिन में 100-100 नहीं हो 500-500 continue push-ups माल लेता है तो इसमें आपका elbow का है लचक का है यह दोनों point cover होगे उसके बाद में next लगबग यह बंदा ठीक है इसमें कोई medical problem नहीं है इसका देख रहे हो यह दिखाना आए यह मलब कोई ऐसा दाग दबा हो जाता है तो उसकी ज्यादा tension लेकर नहीं गूम रहा है जैसे कोई चोट लगी है motor cycle की हलका पूलगा गिर गया है या कोई आपको injection लगा दिया यह को चाय गिर गिए यह दिको minor point minor problem है तो आपको medical unfit नहीं किया जाएगा इसके आप फाल्तू की टैंसल लेके नहीं बैठना बाकी लगबग बचा fit है next यह एक points रहता है अब जैसे elbow ह टाइट रहता है इसमें elbow tight हो रहा है इसके अंतर टाइट हो रहा है तो अब इसका हम क्या करें काफी बंदा इसका क्या operation operation नहीं कर सकते हैं और फोज वैसे आपको unfit कर देगी तो मैं अपना experience बता रहा हूं आप करके देखो और मैं 100% बोलता हूं इसमें आपको सफलता मिले आप इसको धीरे धीरे इधर नीचे की तरफ आपको प्रेस करना है अब उस यह निए एक दिन में आप ठीक करने कोशिस में बंदेगा हाथ तोड़ के बेट यह मैं पहले ही बता रहा हूं आपका कोई अच्छा दोस्त है समझदार बंदा है उसके पास ही या कोई अच्छा नोलेज वाला है उसको धीरे धीरे इस प्रकार आपको यह उठाना इससे भी महिना दो महिना जितनी प्रोब्लम है उस हिसाब से आप कितनी प्रेक्टिस करते हो मेरे इसाब से 10 मिन सुबह 10 मिन दो फर में और 10 मिन स्याम को यह नहीं आदा गंटा एक दिन भी दोगे तो आपका कुछ पुरानी अवस्ता में आज आएगा मलब ठीक होने की आवस्ता में आज आएगा आप इस प्रकार की प्रेक्टिस कर सकते हो नेक्स्ट है अपना नोखनी काला दिखाना नोखनी की काफी बन्दों को समस्या रहती लेकिन थोड़ा सा क्या टेक्निक आपको अप जाए कि छी अपनों प्रेक्टिस फट्रेक्टिस प्रेक्टिस करते रहोगे तो आपको जुरूर सपलता मिलेगी को किसी को है तो आप इस L इक मेंने और आपका रीजल़्िस्त आजा है क dispos Flera को नोखनी कि प्रॉब्लम है ये आप पिलो और लगा कि दोया पर में लगा एक दो तीन गंटा नहीं पूरी रात आप कर रहे हो तो पेर हो दर्द वगरा हो जाएगा तो नोकनी के तो आपको इस प्रकार उठक बेठक या पिलों नीचे लगा के प्रेक्टिस कर सकते हो यह देख रहे हो बंदे के काफी प्रोब्लम थी एको डूसरी डिफ लेकिन इस बंदेगा पहले इतना उपर उठा हुआ था उपर ओनली एक्सल साइज से यह हो सकता है गलत पुसप समारने से या कुछ हमारे हार्मोन्स विक्षित होने से या अप डाउन होने की वज़े से भी हो सकता है काफी बंदों के प्रोल्म आती है अभी देख रहे हो 99 प साइधी इसना आपने वीडियो देखा होगा कि इसका रणिंग चार पैंताली फिर दूसरे दिन कराया था फोर थर्टीनाइन आ गया था लेकिन जादा ताकर लगवादी थी गर्मी था बंदा बेमार हो गया था उल्टियम आने लगया था दो तीन दिन गुलको चड़े त पीछे दिखाना यह देख रहे हो जो आप यह मतलब जो यह अमारे वासां बोल सकता हूं इसमें अभी एक वीडियो बनाया था यह लसन लसुन है जो जनम से ही है उसका आपको अन्फिट नहीं किया जाएगा यह तो एक दब्बे दब्बे से हैं लेकिन कियों को उब्राव अब भी रहता है लसन है न भार रहे से थोड़ा सा उब्रावा रहता है उसका कोई आपका जो बरत मारक है उसका आपको मेडिकल पॉइंट नहीं देंगे यह जनम सेहर बाकी डिपेंड करता है आप जूट बोलोगे डोक्टर पकड़ लेगा या फिर होगा इसमें एक स्रे पॉइंट नहीं है इसमें आपको ज़्यादा गवराने की या पागल होने की जूट नहीं अब लंबा बंदा रहेगा तो पेरों क्या रहता है लचक रहती है लचक भी कोई ऐसी इंपोसिबल चीज निए आपको हो नहीं सकता है इसके लिए आप नॉर्मल यह पेरों की पो तरहों के थार अगर आजाएगा तब्याम का अब ज्चीज बोलाएं उनको अपने लगाया है मैं इसलिए बोला हूंको कोई भी चीज इंपोसिबल कर औक अब कर एचिक हूआ घिक हुआ है लगके लिए निए ललके एक इस बोला हूं जो भी वात बोला हूं जो हमनने करके देखिया कुछ एक्सपरिमेंट नहीं होते जैसे यह एक्सपरिमेंट में लिए नया था ओप्रेशन का मैंने रिस्क नहीं लिया ओप्रेशन लेता तो वैसे एंफिट हो जयाता बंदा एक्सरसाइस से ही ठीक करा के आज ठीक हो चुका तुमारे सामने 99% ठीक हो गया प्रेक्सट पॉइंट में बता रहा हूं जैसे हड़ी का या चेस्ट का अपडाउन होना विक्रती होना तो यह देख रहो जैसे हलका सा माइनर है अब यह देखो डिपेंड ओन डोक्टर पे रहता है कि आपको फीट करें लेकिन वैसे को दिकत हो नहीं रहे है सांस लेडिय लेक्स्ट हलका सा यह देखो यह आप अब देख रही हो यह हलका सा उभार है तो इसका भी कोई ज्यादा टेंसन नहीं है बागी दगो यह चीज़े मैं डोक्टर के उपर छोड़ता हूं बाई यह फाइनल ओठोटी मैं नहीं दे सकता यह कई परकार के दगों उनकी अपनी दिक्केत हो सकती है उनको ज्यादा डाउट भी रहता दूँए मंगो कुछ नी मिलता ब्ंदे को फिट कर दिया जाता है माइनर को चश tápईट कि विकरती है यहां से फुलाऑ तो यह जनम से भी हो सकता है बंदोंगा तो इसमें ज्यादः प्रेशान लैंग आपको जूर्तनी आप exercise करते हो मेहनत करते हूं लेकर exercise भी करते हो तो प्रोपर I है तरीके से करो खासकर मारते हैं इसमें हाथ पतले मोटे हो जाते हällt तो आपका चेस्ट अप डाउन हो जाता है या कोई डायमेंड पुसब मा रहा है अलग अलग तरीके से तो वीडियो देख के आप सतर परसेंट बंदों को फोजी बना देता हूं बस एक फाइरिंग एक डवलू टी और डिल भी आकरा देता हूं मैं कहना है मतलब एक फाइरिंग फाइरिंग मैं यहां नहीं कराता हूं बाकि यहां से सतर परसेंट फोजी बना के ही मैं भेज देता हूं फोजी बनोंगे नही दो सो प्लस मेरे बंदे सेलेक्शन होगे आज तक भी कोई फोज से बाके या सेंटर से बहोड़ा हो के निया है इतना अच्छा मैं इनको गुरू ग्याल इनको जो हमारे जो आर्मी का डिसिप्लीन डाल देता हूं एक आपको मैं एक्जांपल बता रहा है कई बंदों के अंद मैं गलत सोच सकता हूं हमारी सब फोजियों के एक जैसी ही सोच होती है तो आपको देखागा यार यह बंदा एक टांग पर खड़ा है मतलब दोनों पेरों पर खड़ा नहीं सकता तो फोज में क्या करेगा यह हमारी मान सिता रहती तो ऐसी छोटी छोटी गलती आप ना करे जो मैं बाते बोलता हूं यह दि आप लोगों ने घरहन कर ली अची चीजे तो आप लोग 100% सेलेक्शन भी दोगे और आपको किसी प्रकार की दिक्कत भी नहीं आएगी आप लोग अपना ऐसे ही प्यार देते रहे ना आपको इदी और कोई मेडिकल प्रोब्लम है तो आप कमेंट सेक्शन जाके कमेंट्स करें किसरा हमार को यह प्रोब्लम है और दूसरा मेरे को वाटसप पर भी आप मेरे को फोटू बे सकते हो इदी मैं बोलता हूं इसमें फोटू बे देना वाटसप नमर पर कोई आप होगा या फिर हम बातचीत करके भी आपको मैं सुझाओ दे सकता हूं इतनी कोई डन्ने की या जर्त गवराने की जर्त नहीं आप लोग अपना ऐसी ही प्यार देते रहें जिस भाहिना भी तक मेरे चैनल लक्की डिफेंस अकेडिमी को सब्सक्राइब नहीं क्या प्लीज सब्सक्राइब कर ले ना जिसे आपको और भी बेनिफिट मिलेगे और आप लोग जिनके कोई प्रोब्लम नहीं है वो कमेंट्स में जय हिन जरूर लिखेंगे आपका दोस्त यूरतन सिंग्ग जय हिन जय भर्त